सोयाबीन के भाव को लेकर प्रदेश के कई इलाकों में किसानों का प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, जिसे देखते हुए सरकार ने सोयाबीन के न्यूनतम भाव को बढ़ाकर 4,892 रुपए कर दिया है। लेकिन किसानों का कहना है कि उनकी लागत के हिसाब से ये भाव नाकाफी है, जिसे लेकर शुजालपुर में किसानों का ट्रैक्टर मार्च देखने को मिला। देखिए खबर।
सोयाबीन के भाव को बढ़ाकर 6000 करने की मांग को लेकर प्रदेश भर में किसान लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, जिसका असर शुजालपुर में भी देखने को मिला, जहां किसानों ने सरकार को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर सरकार सोयाबीन का भाव बढ़ाकर 6000 नहीं करती है तो उनके द्वारा उग्र प्रदर्शन किया जाएगा।
किसानों की सोयाबीन का भाव 6000 पार करवाने के लिए और हमारी जो नर्मदा का जो पानी है हमारे खेतों के लिए देने के लिए ये आंदोलन रखा गया है। और यहाँ के अधिकारी को अवगत कराया जा रहा है कि आप हमारे किसानों की जो सोयाबीन कम भाव में बिक रही है उसका उचित मूल्य दिलाएं और इससे भी ज़्यादा आंदोलन होने वाला है आगे।
हमें उचित मूल्य दिया, हमें उचित मूल्य दिया जाए, नहीं तो ये तो किसानों की रैली नहीं, यह झमेला है। इससे आगे भी हम आंदोलन करेंगे और करते रहेंगे, क्योंकि नर्मदा परियोजना की जो लाइन से हमारे क्षेत्र के 70-80 गांव जो छूटे हुए हैं उनमें उनकी पूर्ति की जाए और उनमें लाइन डाली जाए। किसान जो है शोषित पीड़ित हो रहा है, उसको जो है लाभकारी मूल्य बराबर दिया जाए, क्योंकि किसान की जो शोषित हो रहा है आज़ादी काल से आज तक किसानों की किसी ने नहीं सुनी। वेतन भत्ता बढ़ता जा रहा है, कर्मचारियों का वेतन बढ़ता जा रहा है, बाकी किसानों की फसल का दाम वहीं पर रखा जा रहा है। इसलिए हम किसानों ने आज भगवान बलराम की जयंती को मनाते हुए इन कर्मचारी नेताओं को अवगत कराते हुए हमने एक जो है जयंती के उपलक्ष्य में एक धरना प्रदर्शन रखा है और भगवान बलराम की जयंती को हम तहसील से वहाँ पे समारोह करेंगे और वहाँ पे प्रस्थान करेंगे। वहाँ जाके सभी विभाग के अधिकारियों को पत्रक देंगे और उनको अनुसूचित करेंगे, उनको हम परामर्श देंगे कि हमारी जो है फसल की राशि पूरी दी जाए और सभी क्षेत्र के किसानों को बराबर सम्मान दिया जाए।
वहीं किसानों की मांग को सुनते हुए सरकार ने सोयाबीन का भाव बढ़ाकर 4,892 रुपये प्रति क्विंटल कर दिया है, लेकिन किसानों का मानना है कि उनकी फसल के लिए ये दाम नाकाफी है, जिसके लिए किसानों ने शुजालपुर मंडी में ट्रैक्टर मार्च भी निकाला और सरकार को चेतावनी दी है कि अगर सरकार सोयाबीन के भाव बढ़ाकर 6000 रुपये प्रति क्विंटल नहीं करती तो किसान उग्र प्रदर्शन के लिए मजबूर होगा। Bureau report, MP news, Shujalpur.